ट्राइ लेटरेल, त्री इस तरी है, त्री इस तरी है, नाविकी है, उर्जा कारिकराम. ट्री लेटरेल, ट्री लेटरेल, नुक्लियर एनर्जी प्रोग्राम, प्रथम चरण, स्टेज बन, उसके बाद, दुविती चरण, स्टेज तू, और सबसे नीचे में लिखेंगे, दुविती चरण, स्टेज त्री, ठीक, चलिए, अब यहाँ पे आपको लिखना है, पहला पॉइंट, भारत में सबसे पहले यहाँ पे आप हैडिंग इसको ऐसे स्टार्ट करेंगे, चुकि बड़ा देरगाउत तरी प्रसने, इसने थोड़ा इसका स्का स्कालेटल समझ लिजे, सबसे पहले हमको बताना पड़ेगा कि ट्राइलेटरल न्यूक्लियर एनरजी प्रोग्राम वा स्टार्टेड इन्डी डिकेड ऑफ नाइंटीन सिक्स्टी, 1960 के दसक में प्रारंब हुआ, है न, विद्डी लीडर्सीप अप डॉक्तर हुमी जांगीर भावा, डॉक्टर भावा के नेतित पर ये प्रारंब हुआ, जिसका उद्देश था भारत की ऊर्जा जरुवतों को पूरा करना, अब्जेक्टिव कीएवल एनरजी रिक्वाइर्मेंट को फुल्फिल करने के लिए था, एटम बॉम बनाने के लिए बिलकुल नहीं था, याद रखना, सिप एनरजी पॉइंट अब उसे सपड़ रहे हैं, जिसके लिए हमको नुक्लियर माटेरियल, यानि की रेडियो एक्टिव माटेरियल, युरेनियम आदी की जरुवत होती, और डॉक्टर भावा की दूर दर्शीता के कारेंट भारत क्या है, नुक्लियर रेक्ट तक अपने प्रोग्राम को स्टार्ट करता है, और सुरवात में हम कॉंटेक्ट करते हैं, युएसे से, और युएसे से हम उरेनियम 235 लाते हैं, लेकिन उस दिन बताया था कौन सा युरेनियम, ट्रीटेड युरेनियम, फरिस्कृत युरेनियम, जिसमें परसेंटेज अब युरेनियम 4 परसन, अप्टू 4 परसन रहती हैं, वो टीन से 4 भी लिखा होता किसी में, अप्टू 4 भी आप लिख सकते हो, हैंना, तो उसमें 4 परसन तक युरेनियम था, और इसे हमने कहां स्थापित किया, तारापूर में, तारापूर में स्थापित किया, युरेनियम 235, लेकिन ब्रेकेट में लिखना, है न, इनरीच युरेनियम, इनरीच युरेनियम, या फिर इसे कहेंगे, परिस्कृत uranium हमने यूज़ किया था treated uranium भी कहा जाता है परिस्कृत भी कहा जाता है एक ही मतलब है अच्छा अब यहाँ पे थोड़ा समय और चीज़ें बताता हूँ कि जब इसमें आप देख रहे है uranium 235 था तो सुरुवात में हमने जो reactor का type यूज़ किया था कौन सा type यूज़ किया था boiling water reactor यूज़ किया था boiling water reactor जिसमें की coolant पे हम boiling water लेंगे सामान ये जल लेंगे उसको boiling water reactor कहा जाएगा उसके बाद ये technology बहुत महंगी पड़ी तो हमने अगला reactor pressurized heavy water reactor अड़ आप किया और यही reactor वर्तमान में सबसे ज़्यादा है pressurized heavy water reactor बनाया ठीक अब एक बात और बता देता हूँ जैसे की तोटल अभी हम साथ reactor को पढ़ेंगे साथ reactor का power production आपको एक्जाम में पूछा है पूछा दुबारा भी जाएगा आने वाले समय में लेकिन नमबर आप reactor में कह रहा हूँ 23 प्लस वन है ऐसा क्यों तो जैसा आप पढ़ते हैं एंटी पीसी कोरभा पढ़ते हैं एंटी पीसी सीपत पढ़ते हैं एंटी पीसी मढवा ताफगरी एंटी पीसी लारा पढ़ते हैं अलग-अलग इनका क्या है unit है लेकिन anti-pc ही पढ़ते हैं उसे तो वैसे ही क्या है एक ही तारापूर के अंतर multiple unit हो सकते हैं और sub unit मतलब हम वो अलग-अलग reactor तो अलग-अलग reactor मतलब एक unit मतलब एक reactor तो overall देखा जाए 23 plus 1 reactor है लेकिन आगे जब मैं इसे समझाओंगा आगे जो यहाँ पर आएगा तो देखो केवल साथ reactor यहाँ पर है तो आपको इसमें कभी confused मत हो ना तो वापस आते हैं इस पर कि यह जो आपका reactor है पहले boiling water reactor start हुआ बाग में हम pressurized heavy water reactor यह आपका Canada model पर बेज़ दो था कौन सा pressurized heavy water अब heavy water word आया मतलब coolant में क्या use करेंगे अब heavy water use करेंगे ठीक है समझ में आ गया चलिए लेकिन जब मैं दूसरे stage की बात करता हो तेको तारापूर के बाद आगे एक और जगा आएगा रावद भाटा तारापूर और रावद भाटा जो है यह first stage वाला था second stage जो आया था वो कहां पर कल पक्कम कल पक्कम में क्या है use की पैरम हुआ था और यहां पर रियक्टर कैसा था यहां पर रियक्टर pressurized heavy water reactor था pressurized heavy water reactor था इसमें fuel काँ सा use हो रहा था भई तो plutonium 239 plutonium 239 कहां से प्राप्ट किये भई हमने uranium 238 को pass कराएंगे breeder reactor तो यहां पर reactor कैसे लिखेंगे तीन प्रकार का reactor आएगा तो यहां पर लिखेंगे FBR fast breeder reactor fast breeder reactor लिख लेंगे इसमें fast breeder reactor उसके बाद अगला अगला आएगा advanced heavy water reactor लेकिन advanced heavy water reactor actual में developing stage में है यहां पर advanced heavy water reactor FBR PHWR और BR यह तीन प्रकार के reactor यहां यूज किये गए थे fuel कौन सा यूज किया जा रहा है plutonium 239 यूज किया जा रहा है अब देखिए यहां पर आगे चीज़े और interesting चीज़े है मैं compare करूँगा सब में आप मुझे बताईए uranium 235 जब हम यूज कर रहे थे तो reaction fast चलेगा की नहीं क्योंकि सबसे best fuel है yes or no ठीक उसके बाद जब हमने इस treated uranium को goodbye कह दिया हम नहीं खर कर सकते भी वो 2 रुपिय का घोड़ा 4 रुपिय दाना वाला system कि जो बहुत महेंगी technology पढ़ रही थे हमको electricity नहीं बनानी है और UST को बना कर दिये तो हम Canada से उस्षीज को जब लिए Canada माले model को से हमने जब pressurized heavy water reactor पाप किया तो इस समय हम अब plutonium को भी use करने लगे ये first round में भी तो first round में reactor में कौन-कौन से इंधन uranium 235 और plutonium 239 second stage में plutonium 239 कर रहे हैं और क्या करेंगे भई breeder reactor से और क्या मिलता था uranium 233 भी तो मिलता था breeder reactor वाला कौन सा वाला ये मैंने जो बताया हुआ था तहां पर ये आपका सुरुवात में जो बताया था आप क्या कर रहे हैं देखो ये वाला भी यूज़ कर रहे हैं और हम यहां भी ये वाला भी यूज़ कर रहे हैं कौन सा second में तो भारत में breeder reactor कब इस्थापित हुआ था 1984 में स्थापित हुआ था कल पक्कम में स्टार्ट हुआ था ठीक है second stage कब स्टार्ट हुआ था ये देखो पहला तो 1969 है पहला वाला हम देखते हैं 1969 है 1969 में पहला इस्थापित हुआ था तो दूसरा 1984 में स्थापित हुआ था ठीक है दूती चरण वाला अब थार्ड तो अभी डवलपिंग स्टेज में है advanced heavy water reactor की खास बात मैं बताऊँगा थोड़ी दिर में ये रियक्टर को याद रखना ये दोनों रियक्टर को याद रखना ये मेन चीज है कि इस दौरान में किस प्रकार के रिक्टर FBR और BR में अंतर क्या है सुनिए FBR और BR में अंतर ये है जिसमें की neutron को देखो F का मतलब fast है F का मतलब fast जिसमें की nucleus में तेज गती से आते हुए neutron को आप attack करेंगे मतलब ऐसा रियक्टर FBR कहलाएगा fast velocity के साथ आता हुआ कोई neutron अगर किसी nucleus को attack करे तो तेजी से आगहाप करे तेजी से उसको attack करे तो किसको तेजी से unstable नहीं मतलब 4-5 फ्यूल बताया हूँ तो किसको वाला thorium और यम वाला के लिए आपको FBR यूज करना पड़ेगा for the production of this uranium 233 समझ में आया क्या बोला मैंने भई मैं fast FBR को कभ यूज करूँगा जब thorium को entry कराऊँगा और ये मिलेगा थोरियम पूर टाइप का fertile material है कमजोर प्रकार का क्या है आपका उत्पादक पडार्थ है जबकि मैं uranium 238 को यूज करूँगा तो BR से ही काम चल जाएगा समझ में आया सभी लोग समझ पाए क्या BR वहाँ यूज करेंगे जहां पे neutron की speed थोड़ा सा भी टच कर दो तो हो जाएगा और जहां पे थोड़ा टच करने से नहीं हो रहा भी neutron को मतलब वो fast baller है समझो और ये क्या है BR क्या है spinner है समझो एना spinner है मतलब धीरे से अटेक कर देगा तो फिसाइल हो जाएगा तूट जाएगा दो भाग में तूट जाएगा और जब ये fast baller है तो तेजी से जब करेगा तभी उसका stump उखड़ेगा यानि कि तभी वो दो भाग में टूटेगा चीज़ा समझ में आ गई हब मुझे ये बताइए जो पहले से ही slow है तो उसे और slow करना पड़ेगा क्या मतलब मैं लिख सकता हूँ कि आपको यहाँ पे BR में यानि ये FBR में जब भी FBR प्रकार का होगा FBR में No Moderator भाई जिसको तो खुदी fast वाले चीज़ें चाहिए खुद से slow है पहले से तो अलग से मंदा किया cross breeder reactor में मंदक की ज़रूरत नहीं पड़ती जो पहले से ही slow है और क्यों slow करोगे भई समझ में आया लेकिन pressurize heavy water reactor में क्या यूज किया जाएगा तो ये वही चीज़ें बार बार repeat होगी क्या क्या उपर वाले में यहाँ पे FBR है क्या लिखेंगे हमारे पास Dाचingly D2O यूस हो जाएगा D2O क्या यूस होगा M मतलग यहाँ पे D2O यूस हो रहा है इसमें भी coolant में क्या यूस होगा coolant में क्या यूस होगा आपका D2O यूस होगा कोई confusion है तो पूछिए में मैं क्या बताना चाहरा हूँ जब आपने फ्यूल आपने रियक्टर बना लिया रियक्टर समझ में आ गई फ्यूल कौन सा समझ में आया है अब मैं यह भी तो बताऊंगा भी कूलेंट क्या यूस होगा तो इसमें डी टूओ यूस हो रहा है भाई इसमें भी डी टूओ यूस को अप्लाई कर दो, moderator तो दोनों में common है, D2O तो दोनों में common है की नहीं, heavy water, और क्या है, और क्या है moderator में, graphite, graphite, इसे use किया जाता है, ठीक है, beryllium oxide अभी use दे करते हैं, इसमें पहले stage में उतनी technology हमारे पास ने थी, चलिए, coolant हमने use कर दिया, इसमें भी, इसमें भी same to same है replica है, कोई समस्या नहीं है, अब इसमें क्या लिखेंगे, no moderator, लिखेंगे no moderator, moderator इसलिए ज़रत नहीं पड़ेगा second stage में, क्योंकि हम FBR यूज़ कर रहे हैं, fast breeder reactor यूज़ कर रहे हैं, और fast breeder reactor यूज़ करने के पश्चाद हमको ये result जब मिला, ये result मिलने के पश्चाद इसको reactor में हम entry कर वाएंगे, कोई confusion हो रहा है क्या, simple सी बात है, second वाला देखिए, summarize कर रहा हूँ, second stage का nuclear reactor program, हमने कलपक्कम से start किया था, इंद्रा गांधी Center for Atomic Research, IGCR से, उसके बाद कलपकम में start किये, जो reactor का type था, हमने पहली बार एक नई technology जो है, इस breeder reactor, जो अगली generation का breed पैदा करें, अगली generation का nuclear material पैदा करें, चोकि ये breeder reactor है, breed पैदा कर रही है, fast breeder reactor है, इसलिए यहाँ पे किसी प्रकार के, कोई moderator की ज़रुरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये सुरुआत से ही slow है, इसलिए अलेक से slow करने की ज़रुरत नहीं है, जब result के तोर पे हमको plutonium और uranium 239 मिल गया, दोनों में best कौन है, plutonium, plutonium को यूज करेंगे किस में, इस PHWR में यूज करेंगे, अब PHWR में जब इसे यूज करेंगे, और उससे हमको nuclear power बनाना है, तो PHWR में जो हमने coolant यूज हम करते हैं, वो heavy water यूज करते हैं, लेकिन moderator को यूज नहीं करना पड़ता, क्योंकि ये FBR से produce हुआ है, moderator को यूज करना नहीं पड़ता, तो दुटी चरण के, आपके nuclear energy program में, मंदब की आवश्यक्ता इसलिए नहीं पड़ती, क्योंकि वो fast breeder reactor से, पुत्पन हुई होती है, अगर हम PHWR को में अगर जर्वत पड़ी, उस case में हम यूज कर सकते हैं, moderator लेकिन इन जर्रली FBR से connected है, that's why यूज नहीं करना पड़ता, आउट अप control हुआ तो controller road, controller road में कोई दिमागी नहीं लगाना है भई, उपर से नीचे same to same लिख दो, अब आपको वही जो 4-5 भाग में बताया हूँ, उसको आप summarize करिए, लेखिए common चीज़ों को आप पहचानना सिखिए, common चीज़ें क्या-क्या हैं, उपर से नीचे, उपर से नीचे देखिएंगे common चीज़ें, सब में controller road, बुरान और cadmium है, तो द्विती चरण में नियंत्रक क्या यूज़ किया था, प्रथम चरण में क्या यूज़ हुआ था, बुरान cadmium, बुरान cadmium, बुरान cadmium, ये common चीज़ हो गई, फर्स और सेकेंड में common क्या है, D2O common है, ये common चीज़ हो गई, फर्स, सेकेंड, थर्ड में PHWR, PHWR, PHWR सब में common है, क्योंकि सबसे ज़्याज़ रियक्टर इसी वाला है, यही वाला है, PHWR वाला है, तो ये ऐसे ही नहीं लिखा जाता भई, 100 सब्दों में, 175 सब्दों में, आपको इसको content तो भरना पड़ेगा आपको, समझ में आया, तीनों में common चीज़ें बताया, controller common है, आपका D2O common है, पहले और दूसरे में, और तीनों में PHWR, Pressurized Heavy Water Reactor, दावित भारी जल रियक्टर, तीनों में common है, लेकिन नई टेक्नलोजी क्या है, नई टेक्नलोजी है, Advanced Heavy Water Reactor, जो third stage का, आप तीसरा stage समझेए भई, अगर आपको grasp हो गया है, first or second, तभी मैं तीसरे की और जाओंगा, कोई समस्या तो पूछिए, third stage, nuclear program, is actually in under developing stage, Advanced Heavy Water Reactor, AHWR, है ना, यह अभी भी developing है, इस बेज़ उसमें fuel क्या यूज़ करोगे, thorium, अब thorium भारत में तो बहुत है, तो third stage, nuclear development program, is based on thorium, thorium आदारित, प्रिटी चरण की, हमारी नाविकी उर्जा कारिकरम, हमने start किया, वो developing, under developing stage में है, AHWR का, इसलिए कभी भी, आपका देखो, overall हम production करते है, 6780, अभी थोड़ी दिरवाद बताऊंगा, 6780 megawatt power production, अभी है, 2023 के data के हिसाब से, कल मैंने चेक किया था, NPCIL के website से, तो अभी अप्रेल, अप्रेल 2023 में, जब हम ये lecture कर रहे हैं, तब तक के लिए, हमारा power production, overall, 6780 megawatt है, तो उसमें, एक भी production, AHWR वाला नहीं है, सब क्या है, PHWR वाले जादा है, जादा तर यही वाला है, आपको notes में भी यही मिलेगा, ठीक है, हाँ, वापस चलते हैं, तो इसमें क्या है, फ्यूल क्या है भी, आपका thorium है, thorium क्या है, आपका fuel यूस होगा, लेकिन केवल thorium ना होने के कारण, हम यहाँ पर यूस करेंगे, MOX, mixed oxide fuel, mixed oxide fuel, पहले लिख लो, thorium आधारित है, इसे हम actual में, इंधन क्या कहेंगे, इंधन क्या कहेंगे, तो इसको लिखना है, MOX, MOX कहेंगे, MOX का मतलब क्या है, कहां लिखेंगे, अगला slide लिखो, MOX का मतलब देखो, thorium, MOX का मतलब यहां पर, दो प्रकार की चीजे हैं, पहले हम, thorium को, plutonium के साथ, mix कर देंगे, अकेला तो काफी है नहीं, तो दूसरे ही मदद ले रहा है, thorium को plutonium के साथ, mix कर देंगे, और दूसरे में, thorium को uranium के साथ, mix कर देंगे, और oxide word है, तो उसका oxide भई, THO2 और PUO2, कैसे लिखेंगे, MOX को मैं यहां पर लिखके बता देता हूँ, देखो, अगर MOX को मैं कहता, अगर मैं MOX कहता, आप लोग वहां पर जगह है, तो वहीं लिखेंगे हैं ना, तो कैसे लिखते हैं, हम लिखते हैं, है, PUO2-THO2, यह thorium dioxide और, plutonium dioxide है, उसी प्रकार एक और बना लो भी, हमारे पास uranium UO2, और यहां पर लिखेंगे, THO2, तो यह हैसे कहा जाता है, MOX कहा जाता है, MOX कहा जाता है, अब third stage में क्या होगा, third stage में आपको लिखना है, जो coolant आप यूज कर रहे हो, कौन सा वाला, heavy water यूज कर रहे हो न, तो इस बार heavy water नहीं यूज करेंगे, liquid sodium यूज करेंगे, तो यहां पर क्या लिखना, coolant, coolant में हम यूज करेंगे, liquid sodium, liquid sodium यूज करेंगे, ठीक है, और आपका moderator में वही सेम चीज़े हैं, moderator में आपका, क्या लिखेंगे, BE2O, Beryllium dioxide, या फिर हमारे पास, D2O, यह हमने क्या कहा, नीचे वाला को कहा, आपका moderator, मंदक, मंदक में क्या लिखेंगे, यहां पर, moderator, क्या सब को clear है यह, ठीक है, आपको अब summarize कर दी, controller क्या आएगा, Boran Academium आएगा, same to same, लेकिन अब मैं पीछले वाला slide में जाता हूँ, देखो, इस चीज को गौर से समझे, third stage में fuel क्या यूस होगा, thorium based technology, जो mixed oxide fuel होगा, MOX होगा, ठीक है, इस में मैं कहूँँगा, coolant क्या यूस होगा, liquid sodium यूस होगा, in place of D2O, और इस case में मैं moderator के तोहर पे, D2O यूस कर सकता हूँ, या beryllium oxide यूस कर सकता हूँ, this is all about your trilateral program, इसको थोड़ा ये technical content था, ये technical content था, जिसका मैं यहाँ पे, आपको remaining part, 3rd वाले को वहाँ बताया हूँ, तो तीनों में कहेंगे, तो पहले में क्या था, पहले में ये था कि, uranium 235 और plutonium, दूसरे में क्या था, plutonium और uranium 233, अब तीसरे में क्या था, mixed oxide fuel, ethereum, ठीक है, mixed oxide fuel और thorium, ठीक है, चलो, पहले में हमने ये देखा, कि reactor का type, BWR और PHWR, दूसरे में हमने देखा, FBR और PHWR, और तीसरे में PHWR, और advanced heavy water reactor, PHWR, समझ में आया, बाकी fuel और समझ में आया, ये समझ में आया, किस में coolant लगेगा, किस में निल लगेगा, नोट करवा दिया हूँ, कोई confusion तो पूछ लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, समस्या है क्या सामने वालों को, उदास चेहरे रग रहे हैं भई, पीछे वाले भी, चीजें समझ आ रही हैं कि नहीं, यहाँ पे कोई दिक्कत तो है, तो पूछिए भई, आगे बढ़ते हैं चलो, अब हमारे पास देखेंगे, यह प्रोग्राम, देखो, वो पिछला वाला जो content है, यह आपको बड़े नंबर में पूछा है, और 2021 का में इसका question देखो यह, CGPAC 2021 का exactly replica है यह, पूरा यही question पूछ दिया था, कि भारत में नाभी की उर्जा संस्थानों को लिखिये, और उसमें उर्जा कितना उत्पादित हो रहा है, nuclear reactor को लिखना था और power production को लिखना था, तो power production को लिखना था, देखो पहला stage, दूसरा stage को अब यहाँ पे समझीए आप, कैसे देखो मैंने कहा था, तारापुर, तारापुर और रावद भाटा यह आपका first stage है, first stage है, बाकी नीचे देख रहे हैं, सब second stage है, क्योंकि third to developing है, ठीक, तो second stage कहां से प्रारम हुआ है, कल पक्कन से प्रारम हुआ, आपको यह प्रस्न ना, आपको हो सकता है कि, उद्योग वाला energy वाला topic होगा आपके geography वगरे में, economy वगरे में, तो वहाँ पर भी यह table दिख जाएगा, लेकिन actual में यह यहाँ टा टेबल है, तो चलिए इसे देखिए, आपको इसमें प्रालिम्स में भी प्रस्न पूछा है, प्रालिम्स में प्रस्न पूछा है, कि कौन सा reactor कहां इस्थित है, और seismic zone, बारत में जो seismic zone है, जोगराफी में पढ़ते हैं तो कौन से seismic zone में कौन इस्थित है भी पूछा है, तो उसको मैं एगले slide में cover कर दिया हूँ, फिलाल अभी देखें, कि first nuclear reactor that is established on 1969 in तारापूर with the help of USA, महरास्टा, एए स्वरी, यह महरास्टा में हम देख रहे हैं कि USA की मदद से हमने कहां पे तारापूर में स्थापित किया, कौन सा फ्यू लोगा, treated uranium-235, समझ में आया है अब ये बात, इसका अभी वर्तमान में production देखेंगे, यह जो है, यह देखो, starting में गुडवाई कह दिया था, तो इसको replace कर दिया गया PHWR वाली से, तो वर्तमान में इसका production जो है, मतलब वो अमेरिका वाला model नहीं है, अमेरिका वाला model पहले स्थापित किये थे, उसको replace कर दिये बाद में Canada model से, लेकिन वर्तमान में देखा जाए, इस जगा पे, तारापूर में कितना power production है, तो वो है 1400 gigawatt, मेगावाट, ठीक है, यही लिखना है, अगला रावत भाटा, तो रारा से याद रखना, रा मतलब राजस्थान, रावत भाटा राजस्थान, ठीक, आप देखते हैं, कि 1973 में स्थापित हुआ था, with the help of Canada, और Canada का यहाँ पी जो model इतना अच्छा है न, कि Canada वाले model को, हमने उसके design को copy कर दिया, और उसके बाद बाती सब देख रहे हैं, यह indigenous हम बनाए, यह बनाए भारत में, इंडिजिनस की स्वधेशी, लेकिन design किसका था, Canada गावाट, तो भारत में सरवाधिक जो reactor है, वो Canada model पर बेज़द है, और PHWR बादे है, प्रेसराइज हैवी वाटर रियक्टर, दावित भारीजल रियक्टर है, ठीक है, इसका production 1180 मेगावाट है, 2023 का डेटा है यह, उसके बाद देखेंगे, यह वाला आता है, कलपक्कन, परमानो, विद्युद्ग्री, इसे हम IGCR भी कहते हैं, इंद्रा गांधी सेंटर फॉर ए स्वैदेशी डिजाइन है, कनेडा वाला डिजाइन है, ठीक है, 440 मेगावाट, इसके बाद देखेंगे, नरोरा आप सभी को पता है, नरोरा यूपी में है, है ना, इन सब में आपको एक बार ध्यान रखनी, यह हो सकता, यह उतना ना पूछे, लेकिन यह इसका पेरिंग कौन सा स्टेट में है, कौन से कंड्री की हेल्प से हुआ, यह जरूर पूछेगा, प्रलिम्स में, में तो पूरा काम का है, नरोरा यूपी में है, 1991 में स्टाइबलिस हुआ था, और यह भी इंटीजिनेस, कनाडा वाले डिजाइन को हमने भारत में बनाया, अरफ 440 है, डीटेल जो है, अभी 2023 वाला जो मेरे पास आया था, यह देखो, यह भी 2023 का कल का मैंने निकाल की दिया था, आपको PDF में सेंड कर दूँगा, अगर आपको यूनिट चाहिए तो, ठीक है, अधर वाज यूनिट ना भी डालें, डारेक्ली लिखें तो भी चल जाएगा, ठीक, काकरा पार को यसे याद रखना, गुजराती डिश, खाकरा फापडा, ठीक है, ढोगला, तो खाकरा फापडा से याद रखना, काकरा पार कहां situated है, इन गुजरात, ठीक है, तो इस परकार याद रखना, क्योंकि एग्जाम अल में ये सब चीज़ें, इधर-ुदर की चीजे ने बड़ी help करती है, solve करने में, confusion create नहीं होता थे, ठीक, तो काकरा गुजरात में, काकरा पार 1992 में establish हुआ था, स्वदेशी है, इंडिजिनस है, और उसके बाद देखते हैं, केगा, केगा करनाटक है, ये वही करनाटक है, केगा है, जिसने कोवीड पीरियड में record production of nuclear power इन्होंने किया था, in single operation, एक प्रयास में, एक ही प्रयास में, तो यहाँ पे देखेंगे, सन 2000 में establish हुआ था, 880 MW का production है, ठीक है, एक single operation में है ना, चलें, इसके बाद देखते हैं, last वाला आता है, कुडन कुलम, अगर आपको visible नहीं होगा, तो मैं लिख देता हूँ, कु कुडन कुलम, अब देख रहेंगी, तमिल नाडू एक ऐसा state है, जहाँ पे कलपक्कम भी है, और कुडन कुलम भी है, तो कुडन कुलम, जो रियक्टर है, तमिल नाडू में स्थित है, इसका जो production है, मैं अभी production बता देता हूँ, रशिया की मदद से यह जो है, स्थापित ह हुआ था, रशिया की मदद से स्थापित हुआ था, यह सेम चीजें आपको इधर भी दिख जाएंगी, यह वाला, देखो, दो अजाब 13 में स्थापित हुआ, और 1000 मेगावाट जो है, यह production है, यह मेगावाट वाले को इसको मत लेना भाई, उधर पहले वाले स्लाइट को जादा अपडेटेड है, ठीक है, और आपको ओवराल देखना है कि यह रश्या की मदद से हुआ, अच्छा, अब आपको मैं बता देता हूँ, पुडन कुलम का बहुत विरोध हु रहा है, हुआ था, जैतापुर महरास्टा एक अंडर कंस्रक्शन है, वहाँ अगा भी बह लिखेंगे तो 2, 3, प्लस 1, यानि कि 23 प्लस 24 नुक्लियर रियक्टर है, 23 प्लस 1 कहेंगे, आपको डेटा के अवल 23 का मिलेगा, 24 का नहीं मिलेगा, तो लेकिन मैं आपको ओवराल जो प्रोडक्शन का फाइनल कंक्लूजन कह दूँगा, तो कितना है, वो है आपका 6780 मेगा आप इसको सबको एड़ कर दोगे ना तो वही डेटा मिलेगा, क्या है 6780, 6780 मेगा वाट ये आपका ओवराल प्रोडक्शन है, इसी को लिखना था, आपको थोड़ा सा समराइस कर देना थी, आठ नमबर में पूछा आपको, आठ नमबर मिला, 100 वर्स में, ये टेबल को बत आपको लिखना था, फुल माक्स मिलता आपको, नमबर बिल्कुल नहीं करते हो, अगर आपको वर्ड कम पढ़ जाता, वर्ड 100 वर्स के लिए कम पढ़ जाता, कुछ कॉंटेंट, तो आप क्या लिख सकते हो, फाइनली, की भारत का जो ट्राइलेटरल प्रोग्राम, वो और यहाँ पे चटका, राजस्थान का है, इस परकार अलग-अलग कुछ रियक्टर का जो है, नाम जो है, उसमें आप डाल सकते हो, जो अंडर कस्ट्रक्शन है, आने वाले समय में, वर्स 2000, वर्स 2050 तक है ना, आप देख रहें कि डुक्लियर रियक्टर से प्रड्यूस जो पूरा करेगा, नुक्लियर रियक्टर से पूरा करेगा, इस प्रकार कुछ content जो आपके notes में दिया हुआ है, यह चीज़ें आप डाल सकते हो, ठीक है, इसमें कोड़ी समस्या नहीं है, अगर यह नुक्लियर रियक्टर को आपने देखा, समझा, आब इनके locations को थोड़ा बेगावाट, यदि आप इनका रियक्टर को देखेंगे, तो अलग-अलग सीजमिक जोन में स्थित हैं, अलग-अलग जो भुकमपी छेत रहें, आपने एक नाम तो सुना होगा, फुकुसीमा, फुकुसीमा जो है, जैपैन में स्थित है, और फुकुसीमा में जो नुक्ल पुकुसीमिक से रखा है, अगर सीजमिक जोन में है, कभी भी आर्थ को एक आया, भुकम पाया, तो ब्रेक हो सकती है, ब्रेक होने पर रेडियेशन हो सकता है, तो मतलब फुलमिला की नुकलियर वाम ही तो है, मतलब रेडियेशन होगा उस एरिया के लोग बहुत सारी झाल झाल